Hello everyone, welcome to my channel All About Biology and this is Jyoti Verma. So जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में Family Malvaceae का थ्योरेटिकल कंटेंट डिस्कस किया था, उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को अच्छे से डिस्कस किया था। आज हम लोग यहाँ पर आपको एक फ्लावर यानी कि Hibiscus के थ्रू Family Malvaceae के कैरेक्टरिस्टिक्स को आसानी से समझाने की कोशिश करेंगे। सो, अगर हम फ्लावर के कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो फ्लावर यहाँ पर पेडिसिलेट है, यहाँ पर एक पेडिसिल प्रेजेंट है। इसके अलावा इपीकैलिक्स यहाँ पर प्रेजेंट है जो Family Malvaceae के मेंबर्स में बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। एक्सेप्शंस की भी हमने बात की थी पिछले वीडियो में। इसके अलावा ये जो फ्लावर है ये एक्टिनोमॉर्फिक है, आप इसको किसी भी एक्सिस से कट करेंगे तो ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। सो ये एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर है। इसके अलावा हर्माफ्रोडाइट है, यानी कि जो हमारे मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं वो आपको एक ही फ्लावर में देखने को मिल रहे हैं, इसलिए ये फ्लावर हर्माफ्रोडाइट है। कंप्लीट है क्योंकि सारे वर्ल्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, यानी कि calyx, corolla, androecium and gynoecium. इसके अलावा ये हाइपोगाइनस फ्लावर होता है, यानी कि यहाँ पर सुपीरियर ओवरी देखने को मिलेगी। अब सुपीरियर ओवरी कैसे होगी वो भी अभी हम आपको बताएंगे। और ये पेंटामेरस फ्लावर होता है, यानी कि यहाँ पर आपको जितने भी स्ट्रक्चर्स दिखेंगे वो फाइव के ग्रुप में दिखेंगे, जैसे कि कैलिक्स है वो भी फाइव है, करोला है वो भी फाइव है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो गाइनोशियम में स्ट्रक्चर्स दिखेंगे वो भी जो है फाइव के ग्रुप्स में ही दिखेंगे। सो ये बेसिकली यहाँ पर पेंटामेरस फ्लावर आपको देखने को मिल रहा है। अब हम बात करते हैं फ्लावर के वर्ल्स की। सो Family Malvaceae के मेंबर्स में आपको ये बहुत ही ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रक्चर दिखाई देगा जो कि है इपीकैलिक्स। आपको Family Malvaceae के मेंबर्स में ये स्ट्रक्चर ज़रूर दिखाई देगा। एक्सेप्शंस की अगर हम बात करें तो साइडा और एबिटुलॉन में आपको ये स्ट्रक्चर नहीं दिखेगा, बट उसके अलावा अगर हम Hibiscus की बात करें तो यहाँ पर आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इसे हम कहते हैं इपीकैलिक्स क्योंकि ये कैलिक्स के पहले आता है। सो ये इपीकैलिक्स है। इपीकैलिक्स का नंबर जो है डिफरेंट डिफरेंट फैमिलीज में वेरी करता है। यहाँ पर अगर आप इसको काउंट करेंगे तो आपको सेवन दिखाई देंगे इपीकैलिक्स में। इसके बाद हम बात करते हैं कैलिक्स की। कैलिक्स अगर आप यहाँ पर देखें, कैलिक्स की जो यूनिट होती है सिंगल यूनिट, उसे हम कहते हैं सेपल। सो ये जो पॉइंट है जिसे मैंने पॉइंट किया ये एक सिंगल सेपल है। सो यहाँ पर टोटल पांच सेपल्स हैं कैलिक्स के केस में, और ये जो पांचों सेपल्स हैं ये जुड़ी हुई हैं, फ्यूज्ड हैं, इसलिए इस कंडीशन को हम कहते हैं क्या, गैमोसेपलस कंडीशन। और एस्टिवेशन यहाँ पर कौन सा होगा, क्योंकि ये जो पांचों सेपल्स हैं इनकी जो एजेस हैं वो कहीं पर भी ओवरलैप नहीं हो रही हैं, इसलिए यहाँ पर जो एस्टिवेशन है वो वॉल्वेट एस्टिवेशन है। So calyx five, gamosepalous and volvate aestivation.
अब हम बात करते हैं करोला की। करोला की एक सिंगल यूनिट को हम कहते हैं पेटल। सो यहाँ पर कितनी पेटल्स हैं? फाइव पेटल्स हैं, पेटल्स फाइव। इसके अलावा पॉलीपेटलस कंडीशन यहाँ पर है, क्योंकि ये जो आप पांचों पेटल देख रहे हैं ये पांचों पेटल एक दूसरे से जुड़ी हुई नहीं है बल्कि ये सेपरेट हैं। सो यहाँ पर जो कंडीशन है वो है पॉलीपेटलस कंडीशन, यानी कि जो पांचों पेटल्स हैं वो अलग अलग हैं, इसलिए यहाँ पर पॉलीपेटलस कंडीशन है। अब एस्टिवेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने को मिलेगा। सो करोला के केस में अगर हम एस्टिवेशन की बात करें तो यहाँ पर ट्विस्टेड एस्टिवेशन होता है। ट्विस्टेड एस्टिवेशन में क्या होता है, जो हमारा पेटल है, पेटल की जो मार्जिन्स होती हैं आपको एक फेज उसका बाहर की तरफ दिखाई देगा और दूसरा अंदर की तरफ दिखाई देगा। जैसे कि आप इस पेटल को देखिए तो इस पेटल का जो एक एज है वो बाहर की तरफ है, ये वाला एज इसका बाहर की तरफ है और इसका दूसरा वाला एज अंदर की तरफ है। सो इस कंडीशन को हम बोलते हैं ट्विस्टेड एस्टिवेशन, जिसमें कि जो एजेस होते हैं उसमें से एक एज बाहर की तरफ होगा और दूसरा एज अंदर की तरफ होगा। सो इस सिचुएशन को हम बोलते हैं ट्विस्टेड एस्टिवेशन। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो देखिए ये वाला जो पेटल है इसका ये वाला एज बाहर की तरफ है और दूसरा वाला एज अंदर की तरफ है। सिमिलरली ये वाला जो पेटल है इसका भी एक एज बाहर की तरफ है, दूसरा एज अंदर की तरफ है। इसी तरीके से इस पेटल का भी ये एज बाहर की तरफ है और दूसरा एज अंदर की तरफ है। सो अगर आप यहाँ पर देखें ध्यान से तो आपको ट्विस्टेड एस्टिवेशन बहुत अच्छी तरीके से दिख जाएगा कि पेटल्स के केस में जो एजेस हैं वो आपको एक एज बाहर की तरफ और एक एज अंदर की तरफ दिखाई देगी। सो इस कंडीशन को हम बोलते हैं ट्विस्टेड एस्टिवेशन। सो यहाँ पर करोला के केस में आपको ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने को मिलेगा। सो, अब हम बात करते हैं एंड्रोशियम की। एंड्रोशियम की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पर ये कुछ टाइप का ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है और इस पर बहुत सारे स्टेमन्स यहाँ पर अटैच्ड आपको दिखाई दे रहे होंगे। सो, यहाँ पर जो एंड्रोशियम की कंडीशन है वो है इनडेफिनिट स्टेमन्स, यानी कि आप जो स्टेमन्स का नंबर है उनको काउंट नहीं कर सकते, आपको डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर्स में अलग अलग नंबर दिखाई देंगे स्टेमन्स के। और ये जो स्टेमन्स है ये जिस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर पर अटैच्ड है उसे हम कहते हैं स्टैमिनल ट्यूब। ये जो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख रहे हैं इसे कहा जाता है स्टैमिनल ट्यूब और इसी स्टैमिनल ट्यूब पर इनडेफिनिट स्टेमन्स अटैच्ड होते हैं। इसके अलावा ये जो स्टैमिनल ट्यूब है, ये स्टैमिनल ट्यूब, ये जो पेटल्स आप देख रहे हैं इसके बेस तक जाती है, बेस तक अटैच्ड होती है। इसीलिए यहाँ पर जो कंडीशन होती है वो होती है इपीपेटलस कंडीशन। इपीपेटलस कंडीशन तब होती है जब स्टेमन्स पेटल से अटैच्ड होते हैं। अब यहाँ पर हो क्या रहा है, इनडायरेक्टली ये जो स्टेमन्स आप देख रहे हैं ये स्टैमिनल ट्यूब से अटैच्ड हैं और वो स्टैमिनल ट्यूब सीधे सीधे पेटल से जाकर अटैच हो रही है, इसलिए यहाँ पर इनडायरेक्टली अगर आप देखें तो इपीपेटलस कंडीशन है। सो स्टेमन्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको मोनो अडल्फस स्टेमन्स देखने को मिलेंगे। मोनो अडल्फस स्टेमन्स वो स्टेमन्स होते हैं जिनमें जो स्टेमन्स का फिलामेंट होता है वो एक साथ जुड़ा हुआ होता है एक ग्रुप लाइक स्ट्रक्चर के फॉर्म में। जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारे स्टेमन्स के जो फिलामेंट हैं ये आपस में जुड़े हुए हैं, यहाँ पर स्टैमिनल ट्यूब से ये सब अटैच्ड हैं, इसलिए यहाँ पर जो कंडीशन है वो है मोनो अडल्फस कंडीशन। सो ये एंथर्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एंथर्स जूम इन में, तो एंथर्स यहाँ पर डोर्सी फिक्स्ड कंडीशन में प्रेजेंट है और मोनोथीकस एंथर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर है यहाँ पर Malvaceae family का। सो, यहाँ पर एंथर्स जो होते हैं वो सिंगल सेल्ड होते हैं, उनमें सिर्फ एक सिंगल थीका प्रेजेंट होता है, इसलिए वो मोनोथीकस एंथर्स होते हैं। और ये जो कंडीशन यहाँ पर है एंथर्स की वो है मोनोअडल्फस कंडीशन, क्योंकि ये सारे स्टेमन्स के जो फिलामेंट हैं वो एक स्टैमिनल ट्यूब से अटैच्ड हैं, इसलिए यहाँ पर मोनोअडल्फस कंडीशन भी प्रेजेंट है। सो, अब हम इस फ्लावर को डिसेक्ट करते हैं ताकि आपको चीज़ें और क्लियर हो सकें। सो, ये देखिए, जब आप फ्लावर को डिसेक्ट करोगे तो आपको किस तरीके से चीज़ें और क्लियर दिखेंगी। जैसा कि आप देख सकते हैं ये इपिकैलिक्स है, ये हमारा कैलिक्स था जो कि गैमोसेपलस कंडीशन में था, सारे सेपल्स यहाँ पर जुड़े हुए थे। इसके अलावा सेंटर में जब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको गाइनोशियम दिखाई दे जाएगा। ये सेंट्रल पोर्शन जो है ये गाइनोशियम है। और ओवरी अगर आप देखें तो यहाँ पर सुपीरियर ओवरी प्रेजेंट है। ये सुपीरियर ओवरी है क्योंकि जो सारे वर्ल्स होते हैं कैलेक्स, करोला, ये सब नीचे से अराइज कर रहे होते हैं ओवरी के, इसलिए ओवरी यहाँ पर सुपीरियर पोजीशन में है। ओवरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फाइव टू इंडेफिनिट कार्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। जब आप इसका सेक्शन कट करेंगे, टीएस कट करेंगे ओवरी का, तब आपको क्लियर होगा कि ये कंडीशन कौन सी है कार्पल्स की। सो यहाँ पर पॉलीकार्पेलरी सिनकार्पस सिचुएशन है, क्योंकि जो कार्पल्स अंदर की तरफ होंगे वो जुड़े हुए होंगे, तो सिनकार्पस कंडीशन यहाँ पर होती है। इसके अलावा ओवरी सुपीरियर है और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो स्टाइल है ये स्टाइल स्टैमिनल ट्यूब के अंदर से होती हुई जा रही है। जब आप इस स्टैमिनल ट्यूब को ओपन करेंगे तो आपको ये स्टाइल इसके अंदर दिखेगी और इसको आप ऊपर तक ट्रेस करते चले जाइएगा स्टिग्मा तक। ये देखिए, ये जो ये वाइट कलर का स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये स्टाइल है और अगर आप इसको ऊपर तक ट्रेस करते चले जाएँ तो ये देखिए, ये ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये ये जो वाइट कलर का स्ट्रक्चर है ये स्टाइल है और यहाँ पर आप इसके जब टिप तक चले जाएंगे तो आपको दिखाई देगा ये जो वाइट कलर का स्ट्रक्चर है, ये देखिए ये स्टाइल है, फ्यूज्ड स्टाइल है और टिप पे आपको पांच स्टिग्मा दिखाई दे रहे होंगे। ये देखिए, ये स्टैमिनल ट्यूब के अंदर आपको ये स्ट्रक्चर पूरा दिखाई देगा जब आप इसको ओपन करेंगे। सो ये देखिए, ये जो स्टाइल है ये फ्यूज्ड स्टाइल है और इसके अलावा आपको टिप पर पांच सेपरेट स्टिग्मा बहुत अच्छी तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जब आप फ्लावर को पूरा ओपन कर लेंगे तब आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्लियर वे में सारे स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगे। एंड्रोशियम की हमने बात की थी कि एंड्रोशियम यहाँ पर आपको जो स्टेमन्स हैं वो स्टैमिनल ट्यूब पर दिखाई देंगे। ये स्टैमिनल ट्यूब है जिससे मोनो अडल्फस स्टेमन्स अटैच्ड है। मोनो अडल्फस मतलब जो स्टेमन्स हैं यहाँ पर वो फ्यूज्ड हैं स्टैमिनल ट्यूब से। सो यहाँ पर मोनो अडल्फस स्टेमन्स आपको क्लियरली दिखाई देंगे। इसके अलावा इस स्टैमिनल ट्यूब से होती हुई सेंटर में आपको स्टाइल दिखाई देगी। ये जो है ये स्टाइल है और उसके बाद यहाँ पर ये फ्यूज्ड स्टाइल है और टिप पर आपको पांच स्टिग्मा दिखाई देंगे, जबकि यहाँ पर जो स्टाइल है वो फ्यूज्ड स्टाइल है। तो सेंटर में आपको ये गाइनोशियम बहुत ही ज़्यादा क्लियर वे में दिख जाएगा और ये हमारी है स्टैमिनल ट्यूब जिससे कि मोनो अडल्फस स्टेमन्स अटैच्ड हैं। सो ओवरी के टीएस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको पेंटाकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी देखने को मिलेगी। पेंटाकार्पेलरी क्योंकि यहाँ पर फाइव कार्पल्स प्रेजेंट है, सिनकार्पस क्योंकि वो कार्पल्स फ्यूज्ड हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पर एक्साइल प्लेसेंटेशन देखने को मिलेगा बहुत अच्छी तरीके से और पेंटालोकुलर सिचुएशन यहाँ पर है, पांच लॉक्यूल्स हैं जिनमें कि एक एक ओव्यूल प्रेजेंट है। सो, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को SCRIBE करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you so much.